स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है Tapti Study Classes चैनल पे। तो आज के इस वीडियो में हम पाठ्य पुस्तक जो आपके आरोह भाग दो है उसका गद्य खंड से पाठ है bhaktin. तो पाठ एक जो है ये गद्य खंड से प्रथम पाठ है bhaktin. इसके सभी अभ्यास के प्रश्नों के उत्तर के साथ साथ हम इसके कुछ अतिरिक्त प्रश्नों के उत्तर देखेंगे जो आपको एग्जाम की दृष्टि से, बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो इसके बहुत सारे क्वेश्चन है जो बनते हैं, तो कुछ अतिरिक्त प्रश्न भी हम देखेंगे। तो इसके पहले यदि आपने आरोह के जो काव्य खंड है उसके चैप्टर्स अटेंड नहीं किए, उसकी क्लास और पूरे चैप्टर्स आपके कंप्लीट नहीं हुए, तो डिस्क्रिप्शन में सारे सब्जेक्ट्स की लिंक है, चैप्टर्स की लिंक है, वहाँ से जाकर आप सीधे जो है सारे विषयों के वीडियो देख सकते हैं। और साथ ही यहाँ पर वितान के जो चैप्टर्स है उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं bhaktin के सबसे पहले अभ्यास के प्रश्नों के उत्तर। तो जो पाठ्य पुस्तक आरोह है उसके कुछ प्रश्नोत्तर इस प्रकार से आपको यहाँ पर पूछे हैं। सबसे पहला है, bhaktin अपना वास्तविक नाम लोगों से क्यों छिपाती थी? bhaktin जो नाम है, bhaktin को यह नाम किसने और क्यों दिया होगा, ये भी आपको उत्तर में बताना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो bhaktin का असली नाम लक्ष्मी, लक्ष्मी था, अर्थात लक्ष्मी। ये जब मैंने आपको समरी पूरी कंप्लीट कराई थी तो जो जिनने भी समरी अटेंड नहीं की bhaktin की वो कर ले, बहुत अच्छे तरीके से उसमें आपको क्लियर हो जाएगा, जिससे आपको कोई और अतिरिक्त प्रश्न पूछे, कोई भी प्रश्न पूछे आप हमेशा तैयार रहेंगे। इसलिए समरी जरूर पढ़े, सारे विषयों की समरी भी आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, आपको सीधे वहाँ से। तो यहाँ पर जो है लक्ष्मी का अर्थ होता है धन की देवी, लेकिन उसकी दशा क्या थी इसके बिल्कुल विपरीत, और इसी कारण उसे जीवन में धन का बहुत अभाव भी था, इसलिए जो अपना नाम है वो किसी को बताती भी नहीं थी असली नाम जो है। और क्योंकि ये नाम उसे शायद उसके पिता ने दिया होगा, क्योंकि यहाँ पर लड़की का जो पैदा होना लक्ष्मी के रूप में माना जाता था, इसी प्रकार से। चलिए तो अब अगला प्रश्न का उत्तर है वो देख लेते हैं। दो कन्या रत्न पैदा करने पर bhaktin पुत्र महिमा में अधि जिठानियों द्वारा घृणा उपेक्षा का शिकार बनी। ऐसी घटनाओं से अक्सर यह धारणा चलती है कि स्त्री स्त्री की दुश्मन होती है, क्या आप इससे सहमत हैं? यदि ऐसा प्रश्न नहीं पूछते तो इसको और एक तरीके से प्रश्न को पूछा जाता है, वो है दो कन्याओं को जन्म देने के बाद भी bhaktin पुत्र की इच्छा में अंधी अपनी जिठानियों की घृणा उपेक्षा की पात्र बनी रही। तो इस प्रकार के उदाहरण जो है भारतीय समाज में वर्तमान में भी देखने को मिलते हैं। इसका कारण और समाधान आपको बताना है। चलिए इसका उत्तर लिखेंगे। भारत एक पुरुष प्रधान देश रहा है और मध्यकालीन भारत में जो है बेटियों को क्या समझा जाता था, बोझ, जैसे कि पहले ज़माने की बात जिसको कहा जाता है बोझ, यहाँ पर बो, बोझ समझा जाता था बेटियों को। लेकिन वर्तमान में जो है इनके लगभग कैटेगरी बराबर है, यहाँ पर सभी को सम्मान जो है बराबर का मिलता है। परंतु बहुत पहले की बात करें तो वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें ऐसा जहाँ पर कंपेरिजन करें तो बहुत कम यहाँ पर है जो बच्चों को मिलता था, तो लड़कियों को कम ही तुलना यहाँ पर मिलता था लड़कों की तुलना में। तो यही है मनोवृत्ति का यहाँ पर प्रमाण है। साथ ही यह माना जाता है कि बेटी का विवाह करने पर वो दूसरे घर की हो जाती है, जबकि उनमें बेटे से अपने वंश को आगे बढ़ाने की इच्छा बनी रहती है। मतलब यदि बेटा है तो हमारा वंश चलेगा, यदि बेटी है तो हमारा वंश यही समाप्त हो जाएगा, ऐसा समझा जाता है। परंतु ये सारी सोच है मानसिक विवृत्ति को बताती है।
तो पुत्र को बुढ़ापे की लाठी माना जाता है और अंतिम समय में माँ बाप की सेवा की उम्मीद भी की जाती है। ऐसे ही दकियानुसी विचार जो है इसी के कारण जो है वो भक्तिन पुत्र की महिमा में अंधी जिठानियों की घृणा और उपेक्षा का पात्र बनती रही। बार बार ताने देती थी उसकी, क्योंकि यहाँ पर जो उसकी जिठानी उन सभी के लड़के थे और उसकी स्वयं जो सास थी उसके भी यहाँ पर तीन बेटे थे। इसी कारण जो है वो उसको सुनाई बार बार ताने दिया करती थी इसी बात पर। चलिए दूसरा है, भक्तिन की बेटी पर पंचायत द्वारा जबरन पति थोपा जाना एक दुर्घटना भर नहीं बल्कि विवाह के संदर्भ में स्त्री के मानवाधिकार, विवाह करे या ना करे अथवा किससे करे, इसकी स्वतंत्रता को कुचलने जो है रहने की सदियों से चला रही चली आ रही सामाजिक परंपरा का प्रतीक कैसे, चलिए बताना है आपको। तो जैसे मैंने यहाँ पर आपको समरी पढ़ाई तब मैंने बताया था जब ये पुराने उसमें हुआ था तो उनको घर के अंदर बंद कर दिया गया था और यहाँ पर जो तीतर पकड़ता है उसके साथ उसका जो है विवाह करने के लिए पंचायत ऐसा फैसला करती है। इसके बाद तो कैसा समझा जाता था वो सारी कंडीशन मैंने आपको जब समरी पढ़ाई थी तब करी थी। तो समरी जो है बहुत से स्टूडेंट ने यदि समरी अटेंड नहीं किए तो वो भी अटेंड कर ले, जिससे जो प्रश्नोत्तर जल्दी समझ आए। चलिए उत्तर होगा। तो आप ऐसे ही सभी विषयों के कंप्लीट सिलेबस वीडियो चाहते हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में यहाँ पर आपको सारे विषयों की प्लेलिस्ट एड है। यहाँ पर पूरे विषयों के सब्जेक्ट वाइज नाइन्थ टू ट्वेल्थ सभी विषयों के कंप्लीट सिलेबस आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। जैसे कि class 12 की प्लेलिस्ट की बात करें तो यहाँ पर सभी विषयों के वीडियोज ऐड है, आपको बस वीडियोज़ में आपको जो भी पढ़ना है वो वहाँ पर आप क्लिक कर सकते हैं। चलिए उत्तर होगा, भक्तिन की बेटी पर पंचायत ने जबरन पति थोप दिया था। यह कार्य स्त्रियों के मानवाधिकार के विरुद्ध है। किसी पर भी अपनी स्वतंत्रता के खिलाफ यहाँ पर उससे वो कार्य नहीं कराया जाना चाहिए। नारी पर प्राचीन काल से ही हर फैसला जबरदस्ती लागू कर दिया जाता है। विवाह जैसे गंभीर निर्णय भी वह अपनी मर्जी से नहीं ले सकती। लड़की को माता पिता की इच्छा से ही विवाह करना पड़ता है और यदि वह विरोध करती है तो उसे समाज से बाहर भी कर दिया जाता है। उसे अपनी पसंद और इच्छा के अनुसार जो है अपने जीवन साथी का चुनाव करने का अधिकार नहीं दिया जाता। यही सब कुछ किसके साथ हुआ, भक्तिन की जो बेटी थी, बड़ी बेटी जिसका पति मर जाता है और विधवा होने के बाद में उसकी शादी करते हैं, तो ये जो है पंचायत के कानून के खिलाफ हो जाती है। और यहाँ पर पंचायत तो निर्णय कर देता है परंतु जो है ये निर्णय कानून अधिकार के खिलाफ है। महिला की उससे सहमति पूछी जाना था। तो यही सब आपको इस प्रश्न में लिखना है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर फोर है, भक्तिन अच्छी है यह कहना कठिन होगा क्योंकि उसमें दुर्गुणों का अभाव नहीं। लेखिका ने ऐसा क्यों कहा है, जैसे सभी कुछ भक्तिन का पार्ट अच्छा बताया पर उसमें कौन से दुर्गुण है ये आपको उस पर तर्क को बताना है। तो एक और तरीके से भी इसको क्वेश्चन को पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको जरूर तैयार करें। देखिए इसका उत्तर लिखे गए, भक्तिन अच्छी है पर उसके दुर्गुणों को तीन तर्कों के आधार पर बताया गया। जैसे वह सत्यवादी हरिश्चंद्र नहीं है, वह रुपए पैसे को मटकी में रख देती है और पूछने पर बताती है कि उसने उन्हें संभाल कर रखा हुआ है। वह लेखिका को प्रसन्न रखने के लिए बात को इधर उधर घुमाकर कहती है। इसे आप झूठ कह सकते हैं। उसको जो बात मनवानी हो कर भी लेती है, उसको यदि पसंद नहीं है तो यहाँ पर वो जो चीज़ें उसको पसंद है वो सबको अपनी पसंद बना लेती है। वही सब आपको इस उत्तर में लिखना है। चलिए अगला प्रश्न है, भक्तिन द्वारा शास्त्र के प्रश्न को सुलझा लेने का क्या उदाहरण लेखिका ने दिया है। देखिए जब यहाँ पर एक जब बताती है कि सिरमुड़ाली ढक के रखते हैं तो क्योंकि पहले जो नियम था वो था कि यदि आपका पति मर जाता है तो आपको बाल मुंडवाना होता है। कुछ कुछ समाजों में ऐसा निर्णय होता है। पहले बहुत पहले भी जो है महिलाओं को ऐसा कहा जाता था कि यदि उनका पति मर चुका है तो उन्हें जो अपने बाल है वो केश यानी जिनको उनको पूरा यहाँ पर समर्पित करना होगा, यानी मुंडन करना होगा। उसके बाद वो उनको मुँह ढक कर भी रखना पड़ता, तो सर ढक कर वो रखती थी। आपने बहुत से इसमें देखा होगा। तो वही बताया, लेखिका ने बताया कि उसे स्त्रियों का सिर मुड़ाना अच्छा नहीं लगता था, इसलिए उसे रोकना चाहा। तो भक्ति ने शास्त्र का उदाहरण देते हुए कहा, तीर्थ गए मुड़ाए सिद्ध, अर्थात सिद्ध लोग सिर मुड़वाकर तीर्थ करने गए। कौन से शास्त्र का यह रहस्यमय सूत्र है यह जान लेना लेखिका के लिए संभव नहीं था, इसलिए वो चुपचाप हो गई। ये तर्क दिया उसने ऐसा कि लेखिका नहीं चाहती थी कि इसका वो इतना सारा महादेवी जी ने जो लिखी है तो नहीं चाहती थी कि इतना सब कुछ वो जाने, और उनको पता भी नहीं था किस शास्त्र में, इसलिए उन्होंने यही उदाहरण लेखिका ने भक्तिन द्वारा शास्त्र के प्रश्न को सुविधा के अनुसार सुलझाने के लिए दिया। तो मतलब भक्ति ने अपने अनुसार जो है इस प्रश्न को सुलझा लिया, ऐसा बताया उन्होंने। चलिए इसका अंतिम प्रश्न जो है वो है, भक्तिन के आ जाने से महादेवी अधिक देहाती यानी थोड़ी गांव से रिलेटेड हो गई, संबंधित कैसे हो गई? तो इसका उत्तर देना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी बहुत बार पूछा गया एग्जाम में। तो यहाँ पर यदि आप चैनल पे सबसे पहले नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जो क्लास ट्वेल्थ है, एनसीईआरटी हो, सीबीएसई, सारे विषय को जो आपको टॉपिक से पूरे कंप्लीट मिल जाएंगे, इसलिए सबसे पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है। चलिए देख लेते हैं। और यहाँ पर जो है क्वेश्चन, इसका उत्तर होगा, भक्तिन गांव में रहते हुए भी इस गुण से परिपूर्ण थी कि वह दूसरों को अपने मन के अनुसार बना लेती थी। उसके इस गुण का प्रभाव लेखिका पर भी पड़ने लग गया था। अब लेखिका ने भी गांव के लगभग सभी संस्कारों को अपना लिया था, जैसे भक्तिन बार बार उनको बताया करती थी कि गाँव में किस प्रकार से सब कुछ हुआ, तो इस कारण जो है उस पर महादेवी वर्मा जी का महादेवी वर्मा जी पर भी उनका प्रभाव पड़ गया। वो भक्तिन द्वारा सब सीख चुकी थी, यानी महादेवी वर्मा जी। और भक्ति ने रात को मकई का बना दलिया, सवेरे मट्ठे के साथ बाजरे के तिल लगे रात के बचे हुए पुए, ज्वार के बने हुए भुट्टे, भुने हुए भुट्टे के हरे दाने की खिचड़ी आदि खिलाकर उनके गुणों का वर्णन करके लेखिका को भी देहाती बना दिया था। मतलब वो इस प्रकार से पकवान बनाया करती थी जैसा वो गाँव में बनाया करती थी, और बहुत अच्छे तरीके से। तो ये सब कुछ महादेवी वर्मा जी को भी पसंद आने लगा धीरे धीरे। चलिए इसके कुछ अतिरिक्त प्रश्नोत्तर देखते हैं। चलिए इसके कुछ प्रश्न हैं महत्वपूर्ण, वो है सबसे पहला, चुगली चबाई की परिणति इसके पत्नी प्रेम को बढ़ाकर ही होंगी, इस कथन का आपको आशय स्पष्ट करना है। चलिए इसका उत्तर देख ले। तो जो भक्तिन की जिठानियां थी बात बात पर उसे ताने दिया करती थी, और ऐसा क्यों कहा करती थी, क्योंकि जो भक्तिन है उसकी जिठानियों के दो दो पुत्र हुआ करते थे, और जो भक्तिन है उसकी पुत्रियां हुआ करती थी। पुत्री तो थी, ऊपर से वो बदसूरत भी थी, सुंदर भी नहीं थी, इसी कारण उसे बहुत सारे ताने दिया करते थे उसकी जिठानी और सास भी। तो जो भक्तिन की जिठानी और सास जो है भक्तिन के पति के सामने उसकी चुगली यानी शिकायत किया करती थी। वे चाहती थी कि भक्तिन की भी पिटाई हो, परंतु इसके विपरीत जो है भक्तिन का पति, उस पर इसका कोई प्रभाव भी नहीं था, क्योंकि वो अपनी जानता था उसकी पत्नी जो है बहुत धर्मी है, यहाँ पर बहुत अच्छी प्रवृत्ति की है और बहुत अच्छे तरीके से उसने सब कुछ संभाला हुआ है। तो उसकी पत्नी को पति प्रेमी थी क्योंकि वो, इसी कारण वो भक्तिन को और अधिक चाहने लगता था, जबकि जो उसकी सास और जिठानी है वो इसके विपरीत चाहती थी। चलिए तो इसका उत्तर होगा। अब इसके बाद टकसाल जो है इस पर प्रश्न पूछा जाता है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं टकसाल किसे कहा जाता है, खोटे सिक्कों के टकसाल कहकर किस पर व्यंग किया गया है। चलिए इसका उत्तर होगा, तो आपको लिखना है, जिस स्थान पर सिक्कों का निर्माण होता है वह स्थान टकसाल कहलाता है और खोटे सिक्कों की टकसाल कहकर लेखिका ने समाज पर व्यंग किया है, क्योंकि समाज में बहुत सारी ऐसी धारणाएं महिलाओं के बारे में जो कि बिल्कुल गलत है और निहाक है पूरी, तो इसका आपको लिखना है। चलिए ग नंबर का प्रश्न है, यहाँ पर आपको पूछा गया भक्तिन के पति का उसके प्रति इतना अधिक प्रेम क्यों था। जैसे कि पहले प्रश्न में भी कुछ इसी प्रकार से था। तो भक्तिन का पति जो उसके गुणों के कारण उससे प्रेम करता था, वह जो यानी उसका जो पति है वो परिश्रमी और तेजस्विनी, क्योंकि जो भक्तिन थी वो बहुत परिश्रमी थी, कार्य कर ली थी, तो ना केवल उसने घर को संभाल लिया था बल्कि खेत खलिहान भी। इसी कारण उसे उसका पति जो है सच्चा प्रेम करता था। और लड़की होने के बाद भी उसे इतना सा भी नहीं सुनाया था, और जबकि उसकी जेठानियों को उसके पति द्वारा पिटाई की जाती थी, परंतु जो भक्तिन के पति उसने उतना से कभी उंगली भर भी नहीं छुआ था। तो यहाँ पर इसका उत्तर हो जाएगा। चलिए यहाँ पर अगला प्रश्न है, भक्तिन का ज्ञान किस क्षेत्र में बढ़ चढ़ कर का था। तो जो भक्तिन का ज्ञान था, क्योंकि वो घर का काम तो करती थी, साथ ही बाहर का भी संभाल लिया था उसने, क्योंकि यहाँ पर जो उसकी लड़कियाँ हो गई थी तो सारा काम उसकी लड़कियों से और उससे ही करवाया जाता था। तो भक्तिन का गाय जो ज्ञान है वो गाय, भैंस, खेत खलियान, अमराई, इन सभी के जो है प्रति हो गया था। तो चलिए अगला प्रश्न है, भक्तिन किससे अत्यधिक डरती थी। तो भक्तिन जो है जेल से अत्यधिक डरती थी, इसी कारण जो उसके आस पड़ोस के लोग थे तो उसे डरा दिया करते थे कि जो तुम्हारी मैडम है, मतलब जहाँ तुम काम करती हो वो जो है जल्द ही जेल में चले जाएंगे, ऐसा करके उसको डराती भी थी। जैसे कि वो क्या समझती थी, यमलोक से डरती थी। और जैसे यहाँ पर है बताया गया है, इसका कारण था कि भक्तिन के संस्कार ही कुछ इस प्रकार के, ऊंची दीवार देखकर ही वह आंखें मूंद कर बेहोश हो जाती है। तो ये इस प्रश्न का उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, भक्तिन की कमजोरी क्या थी, लोग उसे किस प्रकार चिढ़ाते थे। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, बिल्कुल वही, भक्तिन जो है जेल जाने से डरती थी और लोगों ने उसकी इसी कमजोरी का फायदा उठाकर उसे चिढ़ाना शुरू कर दिया। जैसे आस पड़ोस के लोग जो है वो इसी कारण उसे चिढ़ाते थे। तो ये भक्तिन से संबंधित प्रश्न है। जैसे कि लेखिका ने आ, के जेल के बारे में जानकर भक्तिन उससे क्या पूछती थी। जैसे लोग उसको चिढ़ाते थे कि तुम जेल में चले जाओगे, तुम्हारी मालकिन तो तुम कैसे करोगे, ऐसा करके बोलते थे। तो आ, जो है लेखिका के जेल जाने की संभावना से डरकर भक्तिन उनसे पूछती थी कि वह कितनी साड़ी ले जाने के लिए धो ले, कौन कौन सा आवश्यक सामान साथ ले जाने के लिए बांध ले, जिससे लेखिका को वहाँ किसी प्रकार की असुविधा का सामना न करना पड़े। अब यहाँ पर आपको जो है इसी संबंधित प्रश्न है, बहुत सारे पूछे जाते हैं। तो जेल जाने के लिए कितनी धोती साफ कर ले, क्या सामान ले, ऐसे जो वाक्य है भक्तिन की किस मानसिकता का पता चलता है, इससे आपको बताना है। जो भक्तिन है उसके दिमाग में क्या चीज़ें चलती है। तो इस चीज़ें जो है वो क्या चलती है, वो अपनी मालकिन यानी लेखिका के जेल जाने से हिचक नहीं दिखाती। जेल में भी लेखिका का जो है वो चाहती है कि पूरी जो उसका पर्याप्त रूप से सुविधा मिले, कोई कष्ट ना हो, और सारी तैयारी करके वहाँ भेजना चाहती है। मतलब उसके मन में जो है समर्पण, सेवा भाव सब कुछ कुट कुट कर भरा हुआ है। किसके प्रति, जो देवी है महादेवी वर्मा जी, उनके प्रति। यहाँ पर आपको इस प्रकार से उत्तर लिख लेना है।
तो इसी प्रकार से यहाँ पर आपको क नंबर का प्रश्न है, लेखिका ने भक्तिन के दुर्भाग्य के बारे में क्या बताया है। तो आज के इस वीडियो में हम भक्तिन के अतिरिक्त और साथ ही अभ्यास के प्रश्नों के उत्तर देख रहे हैं। और यदि आप सबसे पहले चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको class 12 के सभी विषयों के वीडियोस मिल जाएंगे। साथ ही प्लेलिस्ट में ऐड है और आप सिलेबस भी देख सकते हैं हिंदी इंग्लिश ग्रामर का, यहाँ पर आपको कंप्लीट सिलेबस भी मिल जाएगा, इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जो दुर्भाग्य है उसके बारे में आपको बताना है, लेखिका ने क्या क्या बताया है। तो देखिए क्या होता है, उसकी कम उम्र में जहाँ पर शादी भी हो जाती है, गौना भी हो जाता है, और जो उसकी पति है वो भी जल्दी यहाँ पर विधवा भी हो जाती है वो, क्योंकि उसके पति की जल्दी मृत्यु हो जाती है। उनतीस वर्ष की रही होंगी और उसके पति की लगभग छत्तीस वर्ष उम्र रही होंगी, तब उसके पति स्वर्ग से जाते हैं। केवल एक पुत्री का विवाह हुआ रहता है और जल्दी वो उसकी जो बड़ी पुत्री है वो भी यहाँ पर विधवा हो जाती है। तो वही सब वर्णन है, आपको लिखना है। जो दूसरी शादी है, फिर क्या करते हैं, जो भक्तिन की बेटी है उसकी दूसरी शादी करवाने के लिए जो उसके रिश्तेदार है जैसे जेठ लोग हैं वो भक्तिन को देखकर जल जाते थे कि उसके पास इतना जो खेत वगैरह कैसा है, जबकि भक्तिन इसके लिए बहुत मेहनत करती है और वो हड़पना चाहते हैं, इसी कारण अपने पसंद के यानी अपने रिश्तेदार में जमाना चाहते हैं लड़की का, जिससे क्या हो उनको जो दौलत है वो सारी मिल सके, ज़मीन जायदाद भी इसके लिए। तो इसी के लिए वो तीतर पकड़ने वाले को उससे शादी करवाने की सोचते हैं और इसमें वो कामयाब भी हो जाते हैं। निकम्मे साले के साथ उसकी शादी करा देते हैं और भक्तिन के घर में आर्थिक तंगी से रहने लगी और यही भक्तिन के दुर्भाग्य को दुखद बताया है लेखिका ने। चलिए दूसरा प्रश्न है, दूसरा प्रश्न इसी प्रकार से है। तो क्वेश्चन है आपको बताना है भक्तिन के जेठों का किस उम्मीद पर बल बना, ये आपको उत्तर देना है। तो जो भक्तिन के जेठ थे दोनों, वो चाहते थे कि सारी संपत्ति, खेत खलिहान सब कुछ उनके नाम हो जाए, गाय भैंस, क्योंकि यहाँ पर जो उसकी भक्तिन के जेठों को सारी संपत्ति पर अधिकार जमाने के किरण दिखाई दी कि भक्तिन की बड़ी लड़की का विवाह जो है बड़े जेठ ने अपने तीतर लड़ाने वाले साले से कराने का विचार किया। यह उनकी अंतिम उम्मीद बन गई थी, क्योंकि चाहते थे कि उससे उसकी शादी हो जाए। चलिए अगला प्रश्न है। चलिए तीसरा प्रश्न है, क्या कारण था कि भक्तिन की लड़की की दोबारा शादी नहीं हो पाई? जो निर्णय था वो बिल्कुल अलग था, पर यहाँ पर उसमें आपको बताना है क्या हुआ, आखिर में क्या निर्णय लिया उसकी बेटी ने। चलिए इसका उत्तर देखते हैं। तो जो भक्तिन की लड़की है उसकी समझदारी के कारण नहीं हो पाई, क्योंकि भक्तिन के जिठोत के साले के साथ लड़की के विवाह का प्रस्ताव केवल उनकी संपत्ति पर अधिकार करने के लिए आया था और उसने यह बात समझकर वर को नापसंद कर दिया, क्योंकि जो भक्तिन की लड़की थी वो उससे भी एक कदम आगे थी। जैसे ही उसने देखा कि ये लड़का कुछ नहीं करता, उसने फ़ौरन जो है वर को नापसंद कर दिया। इस प्रकार से उसके यहाँ पर विवाह के लिए मना कर देती हो। फिर बाद में जो वो चाल चलते हैं उसमें वो कामयाब हो भी जाते हैं। तो यहाँ पर अगला प्रश्न है, माँ और बेटी का अंतिम निर्णय क्या था? आपको बताना है दोनों माँ बेटी का निर्णय क्या था अंतिम। जो विवाह का प्रस्ताव था उसको जो है बेटी भी बहुत होशियार रहती है, तो वो फटाफट फौरन मना कर देती है। वो जानती थी कि जो इनका है सब कुछ आ, पहले से ही चाल है, तो इस कारण वो भी मना कर देती है। तो विवाह के प्रस्ताव को ठुकराने के बाद माँ और बेटी का अंतिम निर्णय केवल अपनी संपत्ति की उचित देखभाल करना और उसको अपने ससुराल वालों से बचाकर संभाले रखना था।
वो चाहते थे कि जो यहाँ पर है वो सारे उसके जो जेठ है उनकी यही हमेशा उम्मीद थी कि कैसे भी करके वो सारे हरे भरे खेत उन्हें मिले, गाय भैंस सारे उनको सब कुछ मिल जाए, तो ये वो चाहती थी। ये प्रश्न का उत्तर आप इस प्रकार से लिखेंगे। चलिए इसके बाद कुछ अगला प्रश्न है, भक्तिन ने किस क्षेत्र में उदारता का व्यवहार नहीं किया? कौन सा क्षेत्र है जहाँ उसने उदारता नहीं दिखाई? इसका उत्तर आपको इस प्रकार से लिखना है, भक्ति ने अपने ससुर, अजिया ससुर और ना जाने कितनी पीढ़ियों के ससुर गणों की उपार्जित जमीन में से सुई की नोक के बराबर भी जमीन न देने की ठान ली थी। इस क्षेत्र में उसने उदारता का व्यवहार नहीं किया क्योंकि इस क्षेत्र पर कार्य जो है बरसों से वही करते आ रही थी, जैसे कि उसकी सास उसको ताना देती थी, घर का सारा काम करवाती थी, खेत का भी, तो इसी कारण जो है वो उसमें महारत उसने हासिल कर ली थी। इसी कारण उसने सुई की नोक के बराबर भी हिस्सा किसी को देना उचित नहीं समझा। यहाँ पर उसने अपना उदार जो हृदय है उसको विशाल नहीं बनने दिया। इसके बाद अगला प्रश्न है, भक्तिन ने अपने पति की मृत्यु के बाद अपने विषय में क्या निर्णय लिया? उनका क्या निर्णय था जब उसकी पति की मृत्यु होगी तो उसने क्या क्या सोचा? यहाँ पर आपको इसका उत्तर बताना है। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर आपको लिखना है, अपने पति की मृत्यु के बाद भक्तुन, भक्ति ने गुरु से कान फुकवाया, अर्थात गुरु मंत्र लिया और गले में कंठी भी बांधी तथा पति के नाम पर घी से चिकने बालों को समर्पित करके जीवन को ऐसा ही व्यतीत करने का निर्णय लिया। मतलब यहाँ पर उसने मुंडन भी करवा लिया था, जिसका लेखिका ने विरोध भी किया था बाद में। तो ये उसने निर्णय लिया और आजीवन उसने उसी प्रकार से रहने का निर्णय लिया, जो उसकी संपत्ति थी उसको वो देखरेख करेगी, ऐसा उसने करा। चलिए अगला प्रश्न बनता है, हाथ पीले करने से यहाँ पर क्या आशय बताया गया? तो हाथ पीले करने से आशय विवाह करवाना है। भक्ति ने अपनी दोनों छोटी लड़कियों के हाथ पीले किए। यहाँ पर जो दो लड़कियां थी उसकी दोनों की उसने शादी भी करवा दी। चलिए अगला प्रश्न है, तो अगला प्रश्न आपको पूछा है तीसरे परिच्छेद से क्या आशय। यहाँ पर जैसे मैंने बताया आपको, लेखिका ने जो कहानी को उसको परिच्छेद यानी भागों में बांटा है। तो लेखिका ने जीवन को यहाँ पर तीन परिच्छेदों में बांट दिया है। किसके? भक्तिन के। पहला परिच्छेद विवाह पूर्व यानी अपने पिता के घर उसने व्यतीत किया, बचपन का समझ लीजिए। और दूसरा परिच्छेद विवाह जीवन के बाद का है, और तीसरा पति की मृत्यु के उपरांत विधवा जीवन से, और चौथा कब बताती है? जब उसके साथ मुलाकात होती है लेखिका की, यहाँ पर जब उनके साथ में तब का बताती है। तो ये प्रश्नों के उत्तर आपको लिख लेना। तो आज के इस वीडियो में हमने बहुत सारे प्रश्नों के उत्तर देखे भक्तिन के, साथ ही उसके अभ्यास के प्रश्नों के उत्तर भी देखे। और यदि आपने अभी तक इसकी समरी अटेंड नहीं की है जिन स्टूडेंट्स ने, तो जाके फटाफट से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, पूरी समरी अटेंड कीजिए, क्योंकि आपको तभी क्वेश्चन आंसर पूरा अच्छे से क्लियर होंगे। बहुत अच्छे से शॉर्ट में आप समरी अटेंड कर सकते हैं। बहुत अच्छी स्टोरी और बहुत लंबी भी स्टोरी है, पर इसको शॉर्ट में मैंने बता दिया है। साथ ही अब इसके प्रश्नोत्तर भी कंप्लीट हो गए। और वितान भाग के आपने यदि सिल्वर वेडिंग अटेंड नहीं किए तो वो भी कीजिए और उसके क्वेश्चन आंसर भी अटेंड कर लीजिए। और साथ में ही काव्यखंड के भी सारे क्वेश्चन प्रश्नोत्तर सारे पार्ट की समरी आप फटाफट अटेंड कर सकते हैं। और पूरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आपको कहीं नहीं जाना है। और प्लेलिस्ट में सारे वीडियोज ऐड है, वहाँ से जाकर आप सभी विषयों के वीडियोस देख सकते हैं, अटेंड कर सकते हैं, कोई भी क्लास यदि आपकी छुट्टी हो तो। साथ ही चैनल पे पहली बार और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। सभी विषयों के क्लास ट्वेल्थ के जितने भी विद्यार्थी आपके कॉन्टैक्ट में, आपके फ्रेंड लिस्ट में, इन सभी को वीडियो शेयर कर दीजिए। जितने भी क्लास ट्वेल्थ के विद्यार्थी उन सभी की हेल्प आपको करना है, इसलिए वीडियो जरूर शेयर करें। तो मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching.